हम अपनी सूची की शुरुआत तेजस्वी और उपयुक्त नाम वाले सनबीम सांप से करते हैं। जेनोपेल्टिस जीनस के भीतर वास्तव में दो प्रजातियाँ हैं, जिन्हें सामूहिक रूप से सनबीम सांप के रूप में जाना जाता है। दोनों प्रजातियाँ साउथम की मूल निवासी है। दक्षिण पूर्व एशिया और इसके आसपास के द्वीप। बेहतर ज्ञात किस्म जेनोपेल्टिस यूनिकलर को मूल रूप से 1827 में डच वनस्पतिशास्त्री कैस्पर जॉर्ज कार्ल रेनवार्ड द्वारा टैक्सोनॉमिक रूप से परिभाषित किया गया था। यह मुख्य रूप से म्यांमार, दक्षिणी चीन, लाओस, वियतनाम, मलेशिया और थाईलैंड जैसे देशों में रहता है। जबकि उनके शरीर का मुख्य रंग अधिक नीरस ग्रे, काला या भूरा होता है, यह रंग सीधे सूर्य के प्रकाश में बेतहाशा बदल जाता है। अत्यधिक जीवाश्म है और आमतौर पर भूमिगत खोद रहे हैं। हालाँकि, जब ये सांप शाम और सुबह के समय भोजन की तलाश में सतह पर आते हैं, तो वे वास्तव में अविस्मरणीय दृश्य होते हैं। छोटे इंद्रधनुष धूप में अपने तराजू पर नृत्य करते हैं, क्योंकि वे अपने दुर्भाग्यपूर्ण शिकार के बारे में फिसलते हैं और कसते हैं।
Number two.
इंद्रधनुष सांप, जिसे ईल मोकासिन के नाम से भी जाना जाता है, एक और प्रजाति है जिसका नाम पूरी तरह से उपयुक्त है। इन ज्यादातर जलीय सांपों का वास्तव में मंत्रमुग्ध कर देने वाला रंग होता है, विशेष रूप से उनके किनारों और पेट पर चमकीले लाल, पीले, काले, भूरे और नारंगी रंग के वैकल्पिक रंगों के साथ। मूल रूप से दो उपप्रजातियाँ थीं, हालाँकि उनमें से एक दुर्भाग्य से 2011 तक विलुप्त हो गई है। इस सूची के कई सुंदर सांपों की तरह ईल मोकासिन अत्यधिक समावेशी है। यह आमतौर पर दक्षिण पूर्वी संयुक्त राज्य भर में अपने मूल आवासों के दलदल और दलदलों में घने पौधों के विकास के बीच पानी में छिपा रहता है। विशेष रूप से, वे मनुष्यों के प्रति आश्चर्यजनक रूप से विनम्र हैं, मेंढक और सैलामैंडर जैसे अर्धजलीय शिकार के लिए अपनी ऊर्जा बचाना पसंद करते हैं। रेनबो snake के कई नाम हैं, जिनमें red line snake, red sided snake और स्ट्राइप्ड वैम्पम शामिल है। जहाँ तक सांपों की बात है, तो यह काफी बड़े, भारी शरीर वाले और मांसल होते हैं।
हालाँकि, इसके आकार के बावजूद, यह गैरविषैला है और सामान्य मेंढक या टोड से बड़े किसी भी चीज़ के लिए अधिकतर हानिरहित है।
Number three.
यह इस सूची में कई भव्य वाइपरों में से पहला है, क्योंकि वाइपरिडे परिवार में रंगीन, आकर्षक और अनूठी प्रजातियों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है। सबसे उल्लेखनीय और सुंदर किस्मों में से एक बरौनी वाइपर है। यह भयावह आमतौर पर बिजली के पीले रंग का सांप अपनी बड़ी आँखों के ठीक ऊपर फैला हुआ बरौनी जैसा शल्क होता है। ये विचित्र लेकिन खूबसूरत सांप ज्यादातर मध्य और दक्षिण अमेरिका में रहते हैं। उनका पसंदीदा आवास मुख्य रूप से कम ऊंचाई, भारी छायांकित और पानी के नज़दीक घने जंगली इलाकों में है। दिलचस्प बात यह है कि वर्तमान में शोधकर्ताओं का मानना है कि वाइपर की पलकें इसकी रूपरेखा को और अधिक कठिन बनाकर खुद को बेहतर छलावरण में मदद करती हैं, जब सांप घने पौधों के विकास के बीच छिप जाता है। हालाँकि वे अधिकांश अन्य पिट वाइपर की तुलना में कुछ छोटे हैं, ये घात शिकारी अत्यधिक सटीक, विशेषज्ञ शिकारी है। शुक्र है, अपने विषैले स्वभाव और बेहद तीखे नुकीले होने के बावजूद वे मनुष्यों के प्रति बहुत आक्रामक नहीं हैं। वास्तव में आईलैश वाइपर समावेशी होते हैं और हर कीमत पर हमसे बचते हैं। वे मुख्य रूप से छोटे जानवरों जैसे मेंढक, कृंतकों, छिपकलियों और कभी-कभी पक्षियों को खिलाते हैं।
Number four.
एक उड़ता हुआ सांप कई लोगों के लिए ओफिडियोफोब का सबसे बुरा सपना होता है। चिंता न करें, हालाँकि ये सांप पेड़ से पेड़ तक कम दूरी की दूरी तय करने के बजाय ज्यादा उड़ते नहीं हैं। भी स्वर्ग में उड़ने वाला सांप ऊपर की ओर झूमना वास्तव में एक अविश्वसनीय दृश्य है। न केवल अनोखे तरीके से प्रजातियाँ अपने शरीर को हल्का और अधिक वायुगतिकीय बनाने के लिए चपटा करती है, बल्कि इसके भव्य, ज्वलंत रंग के लिए भी धन्यवाद। उड़ने वाले सांपों के क्राइसोपेली जीनस के भीतर कई अलग-अलग प्रजातियाँ हैं, लेकिन पैराडाइज ट्री किस्म अब तक की सबसे खूबसूरत है। इसका स्केल पैटर्निंग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न होता है। आमतौर पर, हालाँकि, हरे, नारंगी, पीले और लाल रंग के वैकल्पिक रंगों के साथ इस सांप का चित्तीदार रूप होता है। सांप के सिर में आमतौर पर छोटे धब्बों के अलावा क्षैतिज पट्टी होती है। पैराडाइज फ्लाइंग स्नेक अत्यधिक आर्बरियल होते हैं और मुख्य रूप से पूरे दक्षिण पूर्वी एशिया के नम जंगलों में रहते हैं। अपनी पसलियों को बाहर खींचकर और अपने हल्के शरीर को चपटा करके यह सुंदर सांप आसानी से एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर जा सकता है।
Last of the list number five.
इस सूची के कई अन्य लोगों की तरह ये सुंदर लेकिन अत्यधिक विषैले सांप भी दक्षिण पूर्व एशिया के मूल निवासी है। उनका रंग बिल्कुल आश्चर्यजनक है, चमकीले, रक्तलाल सिर और पूंछ, नीले काले शरीर और सांपों के किनारों पर पतली, आसमानी नीली धारियाँ। उन्हें ढूंढना और ठीक से दस्तावेज करना कठिन हो सकता है, क्योंकि वे काफी समावेशी और अर्धजीवाश्म हैं। ये सांप अपना अधिकांश समय गंदगी और पत्तियों में अपने भारी जंगलों, पहाड़ी आवासों में खोदने में व्यतीत करते हैं। जबकि वे विशेष रूप से आक्रामक नहीं होते हैं, नीले मलय मूंगा सांप कभी-कभी अपने लंबे विष ग्रंथियों की मदद से मनुष्यों को मार सकते हैं, जो शक्तिशाली साइटोटॉक्सिक विष रखते हैं। सौभाग्य से हालांकि यह दुर्लभ है, क्योंकि मनुष्य निश्चित रूप से अपने मेनू पर नहीं है, से वे ज्यादातर दूसरे छोटे सांपों को खाते हैं। यदि आप जंगल में इन सांपों में से एक को देखने के लिए पर्याप्त भाग्यशाली या शायद दुर्भाग्यपूर्ण हैं, तो सुरक्षित दूरी पर उनकी प्रशंसा करना सबसे अच्छा है। उनके शक्तिशाली काटने का इलाज करने के लिए वर्तमान में कोई मारक या विषरोधक नहीं है।